नमस्कार, NewsClick के खोज खबर कार्यक्रम में आप सबका स्वागत है। Coronavirus ने पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले लिया है, उसका शिकंजा हर तरफ फैल रहा है। जिस समय हम और आप बात कर रहे हैं उस समय विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के मुताबिक पूरी दुनिया के 195 देशों में से 166 देशों में यह वायरस, इसका जो जानलेवा शिकंजा है वह फैल चुका है। संभवतः ऐसे अब पहली बार हो रहा है कि पूरी दुनिया में एक बीमारी का आतंक इतना ज़्यादा फैला हो। दुनिया भर के नागरिकों ने संभवतः पहली बार मिलकर एक साथ इस तरह के जानलेवा वायरस से लड़ने की ठानी है। ऐसा पहली बार हो रहा है जब पूरी दुनिया में एक बीमारी का आतंक इस तरह से फैला है, जहां पूरी दुनिया के जो नागरिक हैं वे पहली बार एक साथ खड़े होकर इससे बचने के रास्ते खोज रहे हैं, सरकारें रास्ते खोज रही हैं। और जो जानलेवा वायरस है इसको जिस तरह से इसका फैलाव है, जिस तरह से लोग इसकी गिरफ्त में आ रहे हैं, उसने निश्चित तौर पर एक खौफ का माहौल पैदा किया है। वहीं सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि इसकी पैदाइश, कैसे यह वायरस शुरू हुआ, क्या कारण है, इसे लेकर भी अभी तक भ्रम बना हुआ है। Coronavirus के तार जैविक प्रयोगों, जैविक युद्ध, Biological Weapon से जोड़कर भी देखे जा रहे हैं। लंबे समय से इस बारे में आशंकाएं व्यक्त की जा रही थीं कि अगला बड़ा युद्ध जो विश्व स्तर पर होगा वह जैविक युद्ध होगा, Biological Weapons के जरिए ये लड़ा जाएगा और इसके लिए तमाम महाशक्तियां लेबोरेटरीज में अलग-अलग प्रयोगों को अंजाम दे रही हैं। इस सदी में थोड़े-थोड़े अंतराल के बाद जितने भी वायरल इन्फेक्शन आए हैं उन्हें लेकर इस तरह की कयासबाजी चलती रही है। इनके बारे में कुछ भी प्रमाणिक जांच या स्वतंत्र जांच तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन यह भी सच है कि इस तरह की जैविक जंग को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति से अलग-थलग करके नहीं देखा जा सकता। इसलिए देखिए कि इस महामारी को लेकर अमेरिका और चीन एक दूसरे को दोषी बनाने पे लगे हुए हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump ने बेशर्मी की सारी हदें पार करते हुए इसे चाइनीज वायरस तक कह दिया और उस पे लगातार वे अड़े हुए हैं। वहीं चीन इसे अमेरिका से भेजा गया वायरस बता रहा है और चीन के Wuhan से शुरू इस बीमारी के लिए पहले वाहक को अमेरिका से आया हुआ बताया जा रहा है।
ये दोनों महाशक्तियां आपस में जिस तरह से भिड़ी हुई हैं और इस बीच इससे मरने वालों की तादाद लगातार बढ़ी जा रही है। चीन ने अपने यहाँ इस महामारी पर एक तरह से नियंत्रण हासिल कर लिया है और वहाँ कोई लोकल केस नहीं आया है, बाहर से आए हुए केसेस वहाँ पर हैं अभी। इन तमाम पहलुओं पर चर्चा करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इससे ग्लोबल परिदृश्य को समझने में मदद मिलती है। इसमें कोरोना 19 के इलाज के वैक्सीन को खोजने का खेल भी ज़बरदस्त चल रहा है। Germany की एक कंपनी का दावा है कि उसने इससे इलाज का टीका खोज निकाला है। अमेरिका ने एक अरब डॉलर से उसे खरीदने की पेशकश की। ट्रंप ने पूरा जोर लगाया, लेकिन Germany ने कहा कि वह वैक्सीन पूरी दुनिया के लिए बनाने में इच्छुक है, किसी एक कंपनी या एक देश के लिए नहीं। इसी तरह से क्यूबा, जो एक छोटा सा साम्यवादी देश है, उसने इस संकट में जिस तरह की इंसानियत का परिचय दिया है वह काबिले तारीफ है। उसने ब्रिटेन के एक क्रूज शिप, एक जहाज की मदद की पेशकश की है। यह जहाज, हम आपको बताना चाहते हैं कि इस जहाज में जो लोग सवार हैं, जो यात्री हैं, उन्हें Coronavirus हो गया और बहुत ही ज़्यादा अफरा तफरी का माहौल है, क्योंकि कोई भी देश इनकी मदद के लिए तैयार नहीं, कोई भी देश इस बात के लिए तैयार नहीं कि यह जहाज उनकी ज़मीन पर उतरे। ऐसे में क्यूबा ने आगे बढ़कर कहा कि यह जहाज क्यूबा में उतर सकता है, वहाँ क्यूबा इन यात्रियों के इलाज की गारंटी लेता है और साथ ही साथ वापस सुरक्षित ब्रिटेन भेजने की बात क्यूबा ने कही। Coronavirus से बचने के लिए हमें और आपको, देश के तमाम नागरिकों को साफ सफाई रखने की बात की जा रही है। बताया जा रहा है कि हमें अपने हाथ साफ करने हैं, घर साफ करने हैं, लगातार अपने हाथ धोने हैं, गंदगी का कहीं भी फैलाव नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या जो साफ सफाई करने वाले हैं उनके बारे में हम चिंता कर रहे हैं? यहाँ आप देखिए इस खबर को, जो बहुत अहम खबर है। वह आई तो मुंबई से है, लेकिन इसमें पूरी देश की तस्वीर बयां होती है। इसमें जो सफाई कर्मचारी हैं वे खुलकर सामने बोल रहे हैं कि उन्हें लगातार कई घंटों तक डबल ड्यूटी कराई जा रही है, साफ सफाई के लिए कहा जा रहा है, लेकिन उन्हें कोई भी सुरक्षा उपकरण नहीं दिया जा रहा है। क्या उनकी जान किसी को प्यारी नहीं है? उन्हें क्यों आखिर मास्क नहीं मिल रहा, न दस्ताने दिए जा रहे हैं, न बूट दिए जा रहे हैं और ना ही हाथ धोने का साबुन। सैनिटाइजर की बात तो खैर छोड़ ही दीजिए।
ऐसा क्यों है कि जो लोग साफ सफाई का काम कर रहे हैं, जिनकी काम को इस समय सबसे ज्यादा तवज्जो दी जानी चाहिए, क्योंकि उन्हीं के काम पर बहुत से लोगों की जिंदगी जुड़ी हुई है। हमें लगातार खबरें देखने को मिलती हैं कि जो हमारी ट्रेनें हैं, मेट्रो है, बाकी तमाम इलाके हैं, इन्हें किस तरह से साफ किया जा रहा है। जो लोग साफ करने वाले हैं उनके बारे में क्या सोचना हमारा, आपका और सरकार का फर्ज नहीं बनता है? इनके परिवार बोलने के लिए तैयार हैं कि किसी को भी इनकी चिंता नहीं है। यहाँ ये बात ध्यान रखनी ज़रूरी है कि भारत में साफ सफाई का काम, सैनिटेशन का काम जाति आधारित है और शायद यही वजह है कि इनकी जान की परवाह किसी को नहीं है, ना आपको है, ना हमें है, और बतौर देश, बतौर नेशन हमें नहीं है। सरकारें पूरी तरह से उदासीन हैं। और ये अकारण ही नहीं है कि जब हम कोरोना से संबंधित नफरत की बात करते हैं तो जिस तरह के ट्वीट होते हैं, वो ट्वीट अभी आप स्क्रीन पर देखेंगे, जिसमें सीधे-सीधे कहा गया है कि कोरोना पर सबसे पहला हक आरक्षण मांगने वाले दलित और आदिवासियों का होना चाहिए, जिन्हें रिजर्वेशन चाहिए। मुझे चिंता इस बात की नहीं है कि जिस व्यक्ति ने ट्वीट किया उसकी सोच क्या है। मुझे चिंता इस बात की है और दुख इस बात का है कि इस तरह के घिनौने, नफरत भरे जाति के वायरस से पीड़ित ट्वीट को लाइक करने वालों की संख्या 5000 से अधिक है। सैकड़ों लोगों ने इसे रीट्वीट किया। यानी ये जो अपराधी सोच है, जहां हम मानते हैं कि ऐसे लोगों को कोरोना होना चाहिए क्योंकि वह इस जाति के हैं, क्योंकि वह आरक्षण मांगते हैं। नफरत का जो घिनौना वायरस है वह जाति पर आ, सामने आता है। बतौर NewsClick हम भी ये चाहते हैं कि सब लोग सावधान रहें, सतर्क रहें, सब लोग अपने घरों में महफूज रहें। लेकिन उनका क्या जिनके घर नहीं? जिस देश की राजधानी में हम बैठे हुए हैं, जहां पर अभी कुछ दिनों पहले 50 से अधिक लोगों की जानें गईं, सैकड़ों लोग सड़कों पर हैं, उनकी हिफाजत कौन करेगा? क्या उन्हें Coronavirus नहीं पहुंचेगा? वहां भी Coronavirus पहुंच सकता है। जो लोग सड़क पर हैं, जो दिहाड़ी मजदूरी करते हैं, उनके बारे में क्या हम सोच पा रहे हैं? नहीं सोच पा रहे हैं। हम सब अपने अपने बारे में सोचते हैं और ऐसे सुविधा भोगी संपन्न व्यक्ति के बारे में सोचते हैं या उस तबके के बारे में सोचते हैं जो घर में रहकर अपनी रोजी रोटी चला सकता है। जबकि विश्व भर में इस तरह की मिसाल सामने आ रही है। आप देखेंगे कि कनाडा क्या कर रहा है, आप देखेंगे कि फ्रांस क्या कर रहा है। वहां पर सरकारें सामने आ रही हैं और बोल रही हैं कि किसी को भी आर्थिक संकट से गुजरने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि सरकार उनकी मदद के लिए आएगी। क्या इस तरह की पेशकश भारत का जो सत्ता प्रतिष्ठान है उसे नहीं करनी चाहिए?
मेरे ख्याल से उन्हें सोचना बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ साथ हमें और आपको यह भी सोचना ज़रूरी है कि जो लोग इस वायरस से पीड़ित हैं उनके प्रति हमारा क्या रुख होगा। अभी जो खबरें आ रही हैं वो बहुत परेशान करने वाली हैं। कुछ खबरें अच्छी भी हैं, लेकिन जो परेशान करने वाली खबरें हैं वे ज़्यादा हैं, क्योंकि हमें दिखाई दे रहा है कि जिन लोगों को ये वायरस हो गया है या जिन्हें आशंका है कि यह वायरस से पीड़ित हो सकते हैं, उन्हें भीषण सामाजिक प्रताड़ना को झेलना पड़ रहा है। ऐसा ही एक मामला मुंबई से आया है, जहां तिरसठ साल के एक व्यक्ति को कोरोना वायरस हो जाता है और फिर देखिए जो उनके पड़ोसी हैं, आसपास के लोग हैं, वे क्या रुख अख्तियार करते हैं। वे सिर्फ उन्हें ही नहीं बल्कि तमाम परिजनों को नफरत भरे संदेश भेजने लगते हैं। और इंतहा तब हो जाती है जब इस व्यक्ति के मोबाइल पर ही उनकी मौत का संदेश भेज दिया जाता है। आप देखिए कितनी बेदर्दी है पूरे समाज की, जहां पर यह माना जाता है कि इस व्यक्ति को किसी भी तरह से निपटा देना चाहिए, यह व्यक्ति हमारे आसपास नहीं होना चाहिए क्योंकि हम सुरक्षित रहें। इस तरह के अनगिनत मैसेज व्हाट्सएप पे आ रहे हैं, जहां पे लोगों से ये बात की जा रही है कि कैसे भी पता चले और उन्हें बाहर निकाल दिया जाए। हमारे पास दिल्ली से ऐसी खबरें हैं, नोएडा से ऐसी खबरें हैं जहां पर डॉक्टरों ने इलाज करने से मना कर दिया। छत्तीसगढ़ से अभी खबर आई है जहां पर एक हॉस्पिटल सिर्फ आशंका के आधार पर व्यक्ति को बाहर निकाल देता है, इलाज करने से मना कर देता है और उनके साथ बदसलूकी करता है। यह कैसा समाज हम बना रहे हैं जहां सिर्फ हमें अपनी और अपने परिजनों की चिंता है, बाकी आसपास के लोगों के प्रति हम पूरी तरह से बेखबर हो गए हैं। लेकिन सबसे ज्यादा जो दुकान चली है इस समय वह गोमूत्र और गोबर की है। बाकायदा उनकी दुकान तो निकल ही पड़ी है। पाँच सौ रुपये लीटर मिल रहे हैं, पाँच सौ रुपये किलो गोबर मिल रहा है। ये सब खबरें आप तक पहुंच रही होंगी। और इस समय तो गोमूत्र पार्टियां हो रही हैं, देश की राजधानी में हो रही हैं पार्टियां इस तरह की।
कोरोना हम आप सरकार से मांग करते हैं कि एयरपोर्टों पे शराब की बिक्री बंद करें और वहाँ गोमूत्र रखवाए, गोबर लगाए। आज जो भी विदेश से आते हैं उन सबको गोमूत्र पिलाए।
अंधविश्वास की जो दुकान चल रही है, इसमें जो एक खबर आई है जिसके बारे में बहुत बड़े पैमाने पर बात करनी ज़रूरी है, वह आई है पश्चिम बंगाल से, जहां कलकत्ता में भाजपा के एक जो नेता हैं नारायण चटर्जी, वह गौमूत्र पार्टी रखते हैं। वहां पर गौमूत्र पीने से एक व्यक्ति बीमार पड़ जाते हैं, उन्हें एडमिट कराना पड़ता है और इसके बाद इस व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर होती है और उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है।
इस तरह की जो खबरें आ रही हैं, इन पर बात करना, अपने अपने नेटवर्क्स में बातचीत फैलाना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि एक बड़ा बाजार अंधविश्वास का बहुत सुगठित ढंग से बनाया जा रहा है, बहुत तेजी से इसका फैलाव हो रहा है। आप देखेंगे कि आपके व्हाट्सएप पर भी तमाम तरह की चीज़ें आ रही हैं जिनके खिलाफ बोलना और उन्हें वहीं रोकना ज़रूरी है। अफवाहों का बाजार इस समय बहुत गर्म है और ये अफवाहें हमारे आपके खिलाफ हैं और Coronavirus को और फैलाने में मददगार साबित हो सकती हैं। अंधविश्वास की फैक्ट्रियां इतनी तेजी से अपना जहर फैला रही हैं देश भर में कि वैज्ञानिकों को साथ आकर 500 से अधिक वैज्ञानिक साथ आए और उन्होंने सरकार से अपील की, प्रधानमंत्री से अपील की कि गाय, गौमूत्र और गोबर के इर्द गिर्द जो पूरा का पूरा बाजार खड़ा किया जा रहा है, जो अफवाहें बताई जा रही हैं, इन पर तुरंत रोक लगाई जाए, नहीं तो Coronavirus से लड़ने के बजाय हम इन तमाम अंधविश्वासों से जो होने वाली बीमारियां हैं उनसे लड़ने पर मजबूर हो जाएंगे। उम्मीद है कि ये सरकार इन वैज्ञानिकों की अपील को सुनेगी और जिस तरह का अंधविश्वास फैलाया जा रहा है इस पर काबू पाने के लिए कुछ कदम उठाएगी, कुछ ठोस कदम, क्योंकि हमें और आपको यह समझना ज़रूरी है कि अभी Coronavirus का जो स्टेज है भारत में वह दूसरे स्तर का है। तीसरा और चौथा चरण सबसे ज़्यादा प्राणघातक होता है। वहाँ जाने से पहले हमें अपनी सोच को वैज्ञानिक बनाना ज़रूरी है। हमें अफवाहों और अंधविश्वासों से मुक्त होना बेहद ज़रूरी है। कोरोना पर हम क्या करें, क्या ना करें, इस पर बातचीत बहुत लंबी है और हमारा और आपका ये जो बातचीत का सिलसिला है चलता रहेगा। चलते चलते आपसे बस एक कार्टून मैं शेयर करना चाहूँगी जो हमारे दोस्त तन्मय त्यागी ने बनाया है। यह कार्टून उन्होंने बनाया है इस देश के पूर्व प्रधान मुख्य न्यायाधीश सीजीआई गोगोई साहब पर, जिन्होंने आज ही शपथ ली। बहुत ही ऐतिहासिक शपथ का दृश्य रहा ये, सदन में जो शपथ ली गई, जिस समय जब वो शपथ ले रहे थे तब देश के सांसद शेम-शेम चिल्ला रहे थे। देश का जो लोकतंत्र है वह किस तरफ जा रहा है यह दिखाने के लिए यह कार्टून और यह जो राज्यसभा से तस्वीरें आई हैं यह काफ़ी हैं। चलते चलते एक अपील आपसे जो बहुत ज़रूरी है कि हम और आप सावधान रहें, सतर्क रहें, अफवाहों से बचें और सिर्फ अपने परिजनों की ही नहीं, उन तमाम लोगों की चिंता करें जो हमारे देश में रहते हैं, जो दुनिया में रहते हैं, क्योंकि यह संकट सिर्फ हमारा और आपका नहीं, हम सबका संकट है। शुक्रिया।